Sohila. शब्द Sohila का अर्थ सोने का समय है। Sohila या सराहनापूर्ण गीत दिन की अंतिम विनती है, जो रात को सोते समय गाई जाती है। जिस प्रकार जपजी दिन की पहली प्रार्थना है, वैसे ही Sohila दिन की अंतिम प्रार्थना है। सोहिले में गुरु नानक साहिब के दो शब्द शामिल हैं। पहले में गुरु साहिब ने उपदेश दिया है कि जीव को चाहिए कि जब तक परमात्मा ने उम्र बख्शी है, उस कर्ता का भजन सिमरन करे। अपने जीवन को उस मालिक के लेखे में लगाने से ही अमर आनंद की प्राप्ति हो सकती है। वह कर्ता पुरुष जीव के अपने अंदर है और अपने अंदर खोज करने से ही उससे मिलाप हो सकता है। वह दयालु प्रभु अपने सिरजे हुए सभी जीवों की संभाल कर रहा है। ना कोई उस अलख प्रभु की बढ़ाई लग सकता है और ना ही कोई उसकी दी हुई दात का मूल्य आंक सकता है। गुरु साहिब कहते हैं कि जीव के लिए सबसे भाग्यशाली और खुशी की घड़ी उसका अंतिम समय है, जब उसे कुल मालिक की दरगाह से बुलावा आता है। आप उस समय की तुलना विवाह से करते हैं। जिस प्रकार विवाह के समय स्त्री अपने पति के साथ ब्याही जाती है, उसी प्रकार अंत समय आत्मा के परमात्मा से ब्याहे जाने की शुभ घड़ी होती है। मौत का बुलावा हर किसी को आता है और गुरु साहिब हमें सावधान करते हैं कि हमें भी शीघ्र बुलावा आने वाला है, शीघ्र ही हमारे लिए भी पुकार होने वाली है। दूसरे शब्दों में इस सत्य का वर्णन किया गया है कि दर्शन या फिलॉसफी के चाहे कितने ही रूप क्यों ना हो, परंतु सबका मालिक वह परमात्मा एक ही है। गुरु साहिब यहाँ छह दर्शनों का वर्णन करते हैं, जिनमें परमात्मा और संसार के विषय में भिन्न भिन्न विचार प्रकट किए गए हैं। गुरु साहिब ने छह दर्शनों की तुलना छह ऋतुओं के साथ और दिव्य ज्ञान की तुलना इन ऋतुओं को पैदा करने वाले एक सूर्य से की है।
ਜੈ ਘਰ ਕੀਰਤ ਆਖੀਏ, ਕਰਤੇ ਕਾ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰੋ, ਤਿਤ ਘਰ ਗਾਵੋ Sohila, ਸਿਵਰਿਓ ਸਿਰਜਣਹਾਰੋ, ਤੁਮ ਗਾਵੋ ਮੇਰੇ ਨਿਰਭਉ ਕਾ Sohila, ਹਉ ਵਾਰੀ ਜਿਤ ਸੋਹਿਲੈ ਸਦਾ ਸੁਖ ਹੋਏ, ਨਿਤ ਨਿਤ ਜੀਅੜੇ ਸਮਾਲੀਅਨ, ਦੇਖੈਗਾ ਦੇਵਨਹਾਰ। ਤੇਰੇ ਦਾਨੈ ਕੀਮਤ ਨਾ ਪਵੈ, ਤਿਸ ਦਾਤੇ ਕਵਣ ਸੁਮਾਰ। ਸੰਬਤ ਸਾਹਾ ਲਿਖਿਆ, ਮਿਲ ਕਰ ਪਾਵੋ ਤੇਲ, ਦੇਹੁ ਸੱਜਣ ਅਸੀਸੜੀਆਂ, ਜਿਉ ਹੋਵੈ ਸਾਹਿਬ ਸਿਉ ਮੇਲ।
ਘਰ ਘਰ ਇਹੋ ਪਾਉਚਾ ਸੱਦੜੇ ਨਿਤ ਪਵਨ। ਸੱਦਣ ਹਾਰਾ ਸਿਮਰੀਏ ਨਾਨਕ ਸੇ ਦੇਹ ਆਵਨ। ਛੇ ਘਰ ਛੇ ਗੁਰ ਛੇ ਉਪਦੇਸ਼, ਗੁਰ ਗੁਰ ਏਕੋ ਵੇਸ ਅਨੇਕ। ਬਾਬਾ ਜੈ ਘਰ ਕਰਤੇ ਕੀਰਤ ਹੋਏ, ਸੋ ਘਰ ਰਾਖ ਵਡਾਈ ਤੋਏ। ਵਿਸੂਏ ਚਸਿਆ ਘੜੀਆਂ ਪਹਿਰਾਂ, ਥਿਤੀ ਵਾਰੀ ਮਾਹ ਹੋਆ, ਸੂਰਜ ਏਕੋ ਰੁੱਤ ਅਨੇਕ, ਨਾਨਕ ਕਰਤੇ ਕੇ ਕੇਤੇ ਵੇਸ।